आपका प्रश्न हमेशा रहता है कि UPPCS प्रीलिम्स जिसमें डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं, उसमें कितना करके आए कि हमारा हो ही जाएगा, या फिर जो RO/ARO का प्रीलिम्स का प्रश्न पत्र है, दोनों मिला करके अगर देखा जाए 200 जो प्रश्न हैं, इसमें अगर 140 हम केवल जीएस का लें तो 140 में कितना करें, क्योंकि हिंदी मान के चलिए कि 55 से 60 आपका सही होना चाहिए इस कंपटीशन के दौर पे। 55 से 60 अगर हिंदी करते हैं तो जो मेहनत है आपकी RO/ARO के जीएस के पेपर में कितनी होनी चाहिए, कितना आपका सही होना चाहिए या कितने अटेम्प्ट करने चाहिए, ये एक प्रश्न रहता है। तो पहली बात तो प्रश्न पत्र देखे बिना आप ये बता नहीं सकते, क्योंकि अगर पैटर्न वही रहा तब तो बताया जा सकता है, लेकिन पैटर्न चेंज हो गए, क्वेश्चंस का जो प्रारूप है बहुत ज़्यादा टफ बना दिया, इस तरह का नए प्रश्न ज़्यादा आ गए, घुमावदार ज़्यादा प्रश्न आ गए, ट्रिकी बहुत आ गए, तो वहाँ पर फिर डिस्कशन चेंज हो जाता है। लेकिन हम जब आज यह वीडियो बना रहे हैं तो जो अभी तक पैटर्न चलता आया है या फिर लास्ट जो पेपर हुआ आपका RO/ARO का, अगर इसी लेवल का पेपर रहता है तो यह नियम जो हम आपको बताने जा रहे हैं इसको अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो बहुत ईजिली आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर ले जाएँगे, बहुत आराम से प्रीलिम्स आपका क्वालिफाई होगा। पहली बात कि सौ बटे साठ के नियम से आप फेल हो जाते हो। सौ साठ का नियम यह है कि आप सौ प्रतिशत मेहनत करते हो, हंड्रेड परसेंट सिलेबस पढ़ लेते हो, सौ प्रतिशत, अर्थात स्टैंडर्ड बुक भी पढ़ डालते हैं, पी वाई क्यूज भी लगाने का पूरा प्रयास करते हैं, खूब सारे टेस्ट दे लेते हैं, रिवीजन भी कर लेते हैं, सब कर लेते हैं, लेकिन एग्जाम में जा कर के आप अटेम्प्ट बहुत कम करते हैं। वो इसलिए कि आपको जो एग्जैक्ट पता होता है आप जरा भी रिस्क नहीं लेते हैं। तो जब आपने खूब पढ़ा है, हर एक टॉपिक पढ़ा है अच्छे से, तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा रिस्क लेना होगा। नहीं पढ़ा है तो बात अलग है, बिल्कुल ही नहीं आता कोई टॉपिक, कोई प्रश्न बिल्कुल ही नहीं आ रहा है, परिचित ही नहीं है, तब तो छोड़ना ही सही रहता है। अंधेरे में तुक्का कभी नहीं मानना चाहिए, हमेशा मैं कहता हूँ आपसे। लेकिन जहाँ पर आप गेस कर सकते हैं, जहाँ पे दो विकल्पों में ही आपको समस्या हो रही है, इसमें से एक सही है, तो वहाँ पर आपको रिस्क लेना ही चाहिए। अन्यथा अगर जैसे मैं उदाहरण दिया कि सौ प्रतिशत आपकी तैयारी है, कॉन्फिडेंटली आपने तैयारी की है, ठीक है, और सौ तो नहीं हो सकती है, किसी की भी नहीं हो सकती है हंड्रेड परसेंट, आपने प्रयास किया हंड्रेड परसेंट करने का, लेकिन लगभग नब्बे प्रतिशत आप कवर भी कर लिए हैं, पढ़ भी लिए हैं, रिवीजन भी उसमें से मैक्सिमम नब्बे प्रतिशत में से मान लीजिए सिक्सटी फाइव या सेवेंटी परसेंट में आपका कमांड है, इतने पे कमांड है आपका, इतने टॉपिक्स पे।
फिर भी आप एग्ज़ाम में बच बचा करके 60 परसेंट या 65 परसेंट अर्थात लगभग 100 के आसपास प्रश्न ही करके आते हैं, एकदम बचा करके अपने आप को। तो यहाँ पे अगर सात आठ प्रश्न और आपके गलत हो जाते हैं या फिर निगेटिव मार्किंग का असर पड़ता है तो ये एकदम से आपके अगेंस्ट चला जाता है। आपकी तैयारी का कोई लाभ आपको मिलता नहीं है। रेयरली ही आप पास हो पाते हो, रेयरली ही आप कट ऑफ पार कर पाओगे ऐसी स्थिति में। दूसरा है 80 बाई अस्सी, अस्सी प्रतिशत की आपने तैयारी की है, उस पर कमांड कर लिया है, और अस्सी प्रतिशत की तैयारी ही मैं आप लोगों से करने के लिए कहता हूँ। सौ प्रतिशत के पीछे मत भागिए। मैंने कहा डेढ़ सौ में एक सौ बीस प्रश्न को अगर टारगेट करेंगे, बहुत इजीली एक सौ बीस प्रश्न आप कर पाओगे। उसके बाद थर्टी जो क्वेश्चंस हैं उसमें भी आपके लिए गैप रहेगा, वहां भी आप कर सकोगे। लेकिन 120 पे आप कमांड कर सकते हो। कैसे कमांड कर सकते हो, कल वाला वीडियो आप देखिएगा, उस तरीके से आप कमांड कर सकते हो। कोर टॉपिक्स पढ़िए, बार बार रिवाइज करिए, सारे लिस्टिंग को पढ़ डालिए, लिस्टिंग को अच्छे से क्रमवार, जैसे तिथियां हैं क्रमवार, हर चीज की क्रमवार थोड़ा सा दिमाग लगा कर कोरिलेट करते हुए पढ़िए। उसके बाद क्वेश्चंस लगाइए खूब, पीवाईक्यू गलत नहीं होने चाहिए। कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जैसे साइंस के क्वेश्चंस जो पीवाईक्यूज बहुत आते हैं, वो गलत नहीं होने चाहिए। ठीक, पर्यावरण के हो गया, GEOGRAPHY का मैपिंग से प्रश्न आता है, ये सब बहुत इजी प्रश्न होते हैं। आप चूंकि पढ़ते नहीं हो, सारा टाइम आप हिस्ट्री और करंट में ही चला जाता है आपका, इसलिए ये सब छूट जाता है, फिर आपको पछतावा होता है। तो बैलेंस करके सबको चलना है आपको, ये रूल फॉलो करना है। अर्थात आप 80 प्रतिशत की तैयारी करिए, 120 प्रश्न पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, एक सौ बीस प्रश्न 150 में आप करके आइए कम से कम, ठीक है। और इस 80 प्रतिशत में क्या-क्या आएगा, देखिए तैयारी क्या करनी है, आप कल वाला वीडियो जरूर देखिएगा आप कि क्या कैसे हमको तैयारी करनी है, कैसे अपने आप को इस टाइम में जो बचा हुआ समय है, कल एक वीडियो फिर मैं बनाऊंगा आपको, बचे हुए समय में कितना, किस विषय को कितना समय दें, मैं डे वार आपका विभाजित भी कर दूंगा। अगर उस तरीके से आप पढ़ेंगे तो निश्चित तौर से बहुत वैज्ञानिक तरीके से, बहुत साइंटिफिक तरीके से आपकी तैयारी होगी और आपको सारी चीज़ें याद भी हो जाएंगी। बाकी जो वीडियोस हम ले आ रहे हैं, जो हमारा एक सीरीज स्टार्ट हुई शक्तिमान सीरीज, परीक्षा खबरी है ही, और भी इनिशिएटिव्स हम ले आने जा रहे हैं, पूर्वावलोकन हो गया या फिर जो भी है, वो सारे, जैसे दो चीज़ें हमारी आने वाली हैं, उसको आप बिल्कुल मिस मत करिएगा। एक फिफ्टी क्वेश्चंस का हर सब्जेक्ट का, हर सेगमेंट का फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट और जो अति संभावित प्रश्न होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे। हर एक सेगमेंट के फिफ्टी क्वेश्चंस जो अति संभावित लगेंगे हमें, एक एक प्रश्न वो पूरा आप समझिए मोतियों की माला रहेगा, उसमें से कोई भी मोती आपके एग्जाम में गिर सकता है आपके सामने, ठीक है, उठाना आपका काम है, तो ये नहीं छोड़ना है। प्लस थर्टी मिनट की जो सीरीज़ है वो आपको नहीं छोड़ना है। ये थर्टी मिनट की फैक्चुअल सीरीज़ रहेगी पूरी, जो हम हर सेगमेंट की आपसे डिस्कस करेंगे। और रामायण वीडियो current affairs का ये सब आपको देखने ही देखने हैं, तो चैनल पे आप लोग बने रहिए। Jai Ho Study Telegram group पे भी आपको ये सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन जो भी रहेंगे वो मिलते रहेंगे। तो कहने वाली बात यही है कि इस बात का आप ध्यान रखिएगा, एग्ज़ाम में पढ़ना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, क्वेश्चंस को कैसे टैकल करें ये ज़्यादा ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपने सौ प्रतिशत आपकी जो तैयारी है, अगर किसी विषय को आपने पढ़ा है तो उसको एग्ज़ाम में हल करने से, उसको टैकल करने से अगर आप घबरा रहे हैं तो आपकी पढ़ाई व्यर्थ है। तो आप अगर पढ़ रहे हैं, अस्सी प्रतिशत पढ़ रहे हैं, तो अस्सी प्रतिशत प्रश्न करने के लिए भी आप तैयार रहिए, ठीक है ना। यहाँ पे रिस्क लेवल बहुत कम हो जाता है आपका, क्योंकि जो कुछ आप अस्सी प्रतिशत में पढ़े रहते हो वहाँ पे कमांड हो जाती है आपकी। और सौ प्रतिशत के चक्कर में होता क्या है, एट्टी परसेंट तो आपके तैयार हो सकते थे, लेकिन बीस प्रतिशत पे आप ज़्यादा जोर दे देते हो, पूरी अपनी एनर्जी यहाँ पे लगा देते हो। और यहाँ से जो प्रश्न आते हैं बीस प्रतिशत जो काल्पनिक होते हैं या फिर डरावने आपको लगते हैं या फिर नए आपको समझ में आते हैं, या फिर ये आप कहते हो एग्ज़ाम हॉल से बाहर आकर पता नहीं कहाँ से पूछ लिया था, तो ये पता नहीं कहाँ से पूछने वाले ही प्रश्नों के चक्कर आप पड़े रहते हो। लेकिन जो वास्तव में आपके सिलेबस से, जो आपके पैटर्न से पूछा जाता है, जिसकी आप आसानी से तैयारी कर सकते थे, उससे आप भटक जाते हो, तो ये भी आपका अस्सी से नीचे गिर के साठ में आ जाता है। और जहाँ पे यही होता है बॉर्डर लाइन केस पे आप आ जाते हो, या फिर बहुत ज़्यादा आप रिस्क ले लेते हो। मैंने कहा है हमेशा आपसे, ऐसे प्रश्नों पे रिस्क मत लीजिए जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहे हैं। चार विकल्पों में आप अंधा मत मारो, ठीक है, तभी मारो जब आपकी स्थिति बहुत दयनीय हो जाए। अब अस्सी पचासी में आप रुक रहे हो तो आपके पास रिस्क लेने के अलावा कोई और चारा नहीं है। समझ में आ रहा है आपको? तो ये चीज़ करिए। और यहाँ पर मैं आप, आपको विशेष रूप से बात करूँगा आरओ के लिए। बहुत ज़बरदस्त कंपटीशन है आरओ में, जहाँ तक मुझे देखने को मिल रहा है। और चूंकि पीसीएस प्रीलिम्स के बाद भी समय रहेगा, तो अभी भी जो लोग अब सजग होंगे वो भी तैयारी में एक दो महीने में उस लेवल तक पहुँचने की क्षमता रखते हैं। तो आप समझिए कंपटीशन ठीक ठाक है, उससे डरना नहीं है आपको, आपको बस होशियार रहना है, सावधान रहना है। तो अगर 55 या 52 भी मान लीजिए आप हिंदी में कर रहे हैं तो आपको 85 के आसपास जीएस में करना है, जिससे आप प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाओगे बहुत इजीली। ये मत सोचिए कट ऑफ, मैं कट ऑफ आपको नहीं बता रहा हूँ, आपको 140 में 185, 80 से 85, 140 में प्रश्न जीएस में सही करना ही करना है। इससे ऊपर जाइए, इससे नीचे मत जाइएगा, नहीं फिर यही होगा कि कितनी मेरिट जाएगी, क्या होगा, इसी ऊहापोह में पड़े रहेंगे। हम कट ऑफ की बात ही नहीं कर रहे हैं, वो तो एग्जाम के बाद ही होगी। कितने आप अटेम्प्ट करो, अर्थात कितने सही करो, उसका हिसाब किताब आपको करना है। और एक्यूरेसी आपकी कितनी है ये आपको ही पता हो सकती है। टेस्ट देते होंगे तो आपको पता होगी कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है, उस हिसाब से फिर आप आगे बढ़िएगा। चूँकि हम अपने टेस्ट की बात इसलिए नहीं करते कि हम अपने टेस्ट में नए प्रश्नों को ज़्यादा शामिल करते हैं, पीवाईक्यूज़ को कम से कम रखते हैं, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख सको टेस्ट के माध्यम से भी। तो अगर हमारे टेस्ट में आपके कम अंक आ रहे हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो नए प्रश्न हैं उनको व्याख्या सहित पढ़ लीजिए, व्याख्या में आपको पीवाईक्यू मिल जाएगा, क्योंकि रिलेटेड वो पीवाईक्यू से ही रहता है। उम्मीद है आपको इस वीडियो से मदद मिलेगी। तो आप 160 के रूल को अपनाइए मत, 80 बाई 80 के रूल को अपनाइए, सफल होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।